हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, मूली सेहत के लिए फाइदे मन्द होती है स्वास्त विसेसद्यों के मुताबिक सर्दियों में मूली के सेवन से इम्यूनिटी मजबूत होती है सर्दी खासी जैसी बिमारियों से बचा जा सकता है मूली खाने से दिल की बिमारियों का खत्रा भी कब होता है लेकिन कई लोग मूली खाने से परहिच करते हैं लोगों के सिकायत होती है कि मूली खाने के बाद उन्हें गैस बनती है जिससे उन्हें कभी-कभी लोगों के सामने सर्मिंदा भी होना पड़ जाता है कई लोगों को मूली खाने से पेट में दर्द होने की सिकायद भी रहती है अर्वेदाचार्य की मुताविक इस तरह की समस्या मूली खाने से नहीं होती है बल्कि मूली के सेवन की गलब तरीके से होती है मूली को खाने का भी एक सही समय होता है लोग कभी भी या किसी भी तरह से मूली का सेवन करता है पर डाम सोरूप उन्हें पेट में दर्द या अधित गयास बनने की समस्रा हो जाती है चलिए जानते हैं मूली खाने का सही समय क्या है और मूली के सेवन का सही तरीका क्या है मूली खाने का सही समय मूली को कभी भी खाली पेट नहीं खाना चाहिए रात के खाने में भी मूली का सिवन नहीं करना चाहिए अपसर लोग मूली को खाने के साथ सलाग के तौर पर खाते हैं लेकिन आपको पकी सबजियों के साथ सलाग में कच्ची सबजिया नहीं खानी चाहिए ऐसा करने से आपके पाचन तंत्रपन दबाओ पड़ता है इसलिए मूली को सुभा के नास्ते के बाद या दोबार के खाने से पहले खाना चाहिए चाहे तो लंच और डिनर के बीच जो प्रंच टाइम होता है आप उस समय मूली खा सकते हैं इस समय मूली खाने से आपके सरीर में मूली के सभी पोशक तत्थ मिलेंगे और पाचन क्रिया भी अच्छी होगी मूली खाने का सही तरीका कच्ची मूली खा रहे हैं तो उसके साथ अन्य कच्ची सबजियां भी सामिल करें जैसे खीरा, टमाटर, गाजर, आदी को मिलाकर सलाथ की तरह खा सकते हैं मूली खरीदेते समय ध्यान दे कि अधिक पकी मूली ना खरीदे इस तरह की मूली खाने के बजाए पतली, छोटी और स्वाद में मीठी मूली का सेवन करें मूली को पच्चने में समय लगता है इसलिए मूली खाते समय एक अस्थान पर ना बैठें बल्कि चलते फीरते रहें ध्यान दे कि मूली को छील कर उसमें काला नमक लगा कर खाए किन लोगों को मूली नहीं खानी चाहिए अगर आपके सरीर में अधिक गर्द रहता है तो आपको मूली का सेवन नहीं करना चाहिए जो लोग सारीरी गति बिधी नहीं करते है उन्हें भी मूली खाने से बचना चाहिए ऐसा लोगों को मूली खाने से पेट दर्ड या गैस की समस्रा बढ़ जाती है अब आईए जानते हैं मूली खाने के फाइदे डाइबिटी जिसे चुटकारा अगर आप डाइबिटी जिसे परिसान है तो आपके लिए मूली बहुत ही फाइदे मंद सावित हो सकती है इसके लिए रोजाना कम से कम एक मूली पत्ते सईथ खाने से सरीर में सुगर लेवल नहीं बढ़ता है और डाइबिटीज में अराभ मिलता है कबज की बिमारी से चुटकारा पाये मूली के रस में छारीय तट्व होते हैं जो भोजर को पचा कर कबज को ठीक करते हैं सो मिली लीटर मूली का रस रोजाने दिन में एक बार पीने से कबज का रोग बहुत ही जल्द ठीक हो जाता है साती साथ खाना खाने से कुछ देर पहले रोजाना आधी मूली खाने से भी कब्ज के रोग में आराम मिलता है पत्री के इलाज में छुटकारा पाएं पत्री के लिए 30-35 ग्राम मूली के बीजों को आधा लीजर पानी में उबाले जब पानी आधा रह जाए तब इसे छान कर पीने से ब्लैडर की पत्री चूर चूर होकर पेसाफ के साथ बाहर आ जाती है या प्रयोग 2-3 महीने तक करना चाहिए साथ ही इससे गोल ब्लैडर की पत्री बंद हो जाती है मूली करनस पीने से भी पतिरी की बिमारी से छुटकारा मिलता है कैंसर की बिमारी से छुटकारा कैंसर एक गंभीर बिमारी होती है लेकिन क्या आपको मालूम है कैंसर की बिमारी के लिए मूली कितने फाइदे मन्द होती है पेट, मौ, आप और किड़िनी की कैंसर से लड़ने में मूली बहुत सा आयक है क्योंकि मूली में भरपूर मात्रा में फोलिक आशेक, बिटामिन सी पाय जाते हैं जो सरीर को कैंसर से लडने में मदद करते हैं मूली का रोज इस्तमाल करने से कैंसर के रोग से छुटकारा पाया जा सकता है पीलिया की बिमारी से छुटकारा पाये पीलिया भी एक गंभीर बिमारी होती है जो खून को पानी बना देती है पीलिया का इलाज के लिए एक प्लेट कटी हुई मूली में निम्मू कर रस और काली मिर्ची डाल कर मिला लीजिए इसे रोजाना खाने से बहुत ही जल्द पीलिया करो ठीक हो जाता है पाइरिया बिमारी से छुटकारा पाईए पाइरिया की बिमारी के लिए मूली बहुत ही फाइदे मंद होती है दिन में दो से तीन मार मूली के रस का बुला करने से और इसका रस पीने से पाइरिया की बिमारी में राहत मिलती है इसके साथ साथ मूली के रस को मसूडों वदातों पर मलने से पाइडिया की बिमारी बहुत ही जल्दी खत्म हो जाती है मुहासर से छुटकारा पाए मुहासर के लिए भी मुली बहुत ही फाइदे मंद होती है मुली में विटामिन सी, जिंक, वी कॉंपलेक्स पाया जाता है जो मुहासे की भीमारी के लिए बहुत ही फायदे मंद होती है मुली को गोल-गोल काट कर मुहासे पढ़ लगाए और तब तक लगाए जब तक खुसक न हो जाए कुछ देर बाद मुग को ठंडे पानी से धोए ऐसा कुछ दिन करने से मुहासे खत्म हो जाएंगे कमर दर्द से छुटकारा कमर दर्द के लिए भी मुली बहुत ही फायदे मंद होती है कमर दर्द के लिए 100 मिली लीटर मुली के पत्तों के द्रस में 100 ग्राम चीनी मिलाकर 7 दिनों तक रोगी को पिलाएं इससे कमर दर्द में अरा मिलता है पेट दर्द से छुटकारा गैस के कारण पेट दर्द हो तो भी मूली बहुत फायदे मन होती है मूली का पत्तो सही एक कप रस निकाल कर हलका गर्ब कर लीजिये इसमें एक चोथाई चमच सेख पीशी हुई आजवाईन, स्वादानुसार काला नमक और एक चुटकी हीन डाल कर अच्छी तरह मिला लीजिये इस रस को दिन में दो बार कुछी दिनों तक पीने से बहुत ही जल्द पेट दर्द में अरा मिलता है